राइबरेली में केंद्र सरकार द्वारा दोहसार इकिस ता गांधी शांती पुर्सकार देने का निर्णे गीता प्रेस को लिया गया था जिसके विरोध में आज कॉंग्रेसियो द्वारा जिलाधिकारी माला श्रीवास्तव को राश्ट्रपती के नाम ग्यापन सौपा है कॉंग्रेस के अलप संख्यक प्रकोष्ट जिलाध्यक्ष की अगुआई में दर्जनों की संख्या में कॉंग्रेस के पदादिकारी वा कार्यकरता मौझूद रहे दरजल केंद्र द्वारा 2021 के गांधी शांती पुरुसकार द्वारा गीता प्रेस को सम्मानिच किये जाने का मामला राइबरेली में कॉंग्रेसियों द्वारा राजनीतिक रूप दिया जा रहा है। आज कॉंग्रेस के अलप संख्यक प्रकोष्ट के जिलाध्यक्ष मुहमद उमर की अगुआई में दरजनों की संख्या में कॉंग्रेसियों ने डियम माला श्रीवास्तव को राश्ट्रपती के नाम ग्यापन देकार गीता प्रेस पर गंफीर सवाल खड़े किये हैं। गीता प्रेस द्वारा कल्यान प्रत्रका के अंक में भारत रत्न बबस सहाब अंबेटकर पर एक जाती गतलेख चापा गया था। जिसको लेकर आज हम लोगों के द्वारा राश्ट्रपती के नाम ग्यापन जिलाधिकारी को दिया गया है। जिलाधिकारी के माध्यम से महा महीम राश्ट्रपती महोदिया को एक ग्यापन दिया है। को आउगत कराना चाहता हूँ और उनसे नुरोद भी करता हूँ कि जो पुरुषकार केंद्र की सरकार ने गीता प्रेस को देने का आइलान किया है। क्योंकि इस समाज में बहुत ही नफरत फैलती है। हमारे जननायक राहुल गांदी जी ने कहा है कि हम लोगों को नफरत छोड़ के महबत के रास्ते पे काम करना है। और वही एक तरफ भारती जनता पार्टी की सरकार एक ऐसे प्रेस को सांती पुरुषकार देने जा रही है। जो सम्विधान के सिल्पी, सम्विधान के जनक हमारे बाबा साहब अंबेटकर के खिलाप बहुत ही अमर्यादित की पड़ी गी। अगर इस ग्यापन के माध्यम से कुछ न हुआ तो हम लोग पूरी अलपसंख्यक प्रकोष्ट, पूरा कांग्रेस एक जुट होकर सरकों पर उतरेगा। और जो गांधी सांती पूरुसकार गीता प्रेस को देने का अलान किया गया है उसके विरोध में हम लोग एक जुट होके इसका विरोध करेंगे।